हेलो एवरिवन आज के इस वीडियो में मैं आपको मिया नसीरोदीन जो नानबाई हैं उनकी इस कहानी के प्रश्ण उत्तर बताने जा रही हूँ ये सभी प्रश्ण परिक्षा के लिए अध्यन्त महत कौन है पहला प्रश्ण है मिया नसीरोदीन को नानबाईयों का मसीहा क्यों कहा गया है देखिए मिया नसीरोदीन का चरित्र जो है वो कोई साधारण व्यक्तिका नहीं है उनके अनुसार वो कोई साधारण नानबाई नहीं है वो खांदानी नानबाई है उनकी पास 56 प्रकार की रोटियां बनाने का हुनर था वे तुनकी और रुमाली रोटियां बनाना जानते हैं वे रोटी बनाने को एक कला मानते थे और ऐसे कहते थे कि वहा इस कला के उस्ताद है उनकी बातचीत का तरीका महान कलाकारों जैसा है उनमें आत्मविश्वास और फक्कडपन दोनों देखने को मिलते हैं इसलिए उन्हें नानबाईयों का मसीहा कहा गया है नानबाई का मीनिंग होता है रोटियां बनाने वाला दूसरा प्रिश्ने है लेखी का मिया नसीरू दीन के पास क्यों गई थी आपको मैंने इससे पहले वीडियो में इसकी पूरी डिटेल्स बताई थी फिर भी मैं आपको इस प्रिश्न का उत्तर बता रही हूँ वहें उनकी कारीगरी को जानने के लिए गई थी और उसे प्रकाशित करना चाहती थी इसलिए उन्होंने मिया से रोटिया खरीदी नहीं बलकि कुछ प्रिश्न कर लिए और एक पत्रकार की हैस्यत से क्रिश्ना सोबती जो इस पाठ की लेखिका है मिया नसीरू दिन का चरित्र चित्रन करती है वहा गई थी तीसरा प्रिश्न है बादसाय के नाम का प्रसंग आते ही लेखिका की बातों में मिया नसीरू दिन की दिल्चस्पी क्यों खत्म हो गई बादसाय का प्रसंग आते ही लेखक से बात करना उसने कम कर दिया क्यों? क्योंकि वह काफी समय से परंपरा गत रूप से बादशाह का नाम सुनता चला आया था और उसे तठ्यों का ज्यान नहीं था ना तो उसने इन सब नामों और तठ्यों का महत्व जाना था और ना ही उसे इनकी जरूरत कभी महसूस हुई थी इसलिए लेखिका के प्रश्ण सुनकर मिया नसीरूदीन को जवाब देना मुश्किल हो गया और उसने लेखिका की बातों में दिल्चस्पी खतम कर दी प्रश्ण आता है मिया नसीरूदीन के चेहरे पर किसी दबे हुए अंधर के आसार देखकर यह मजमून ना छेड़ने का फैसला किया इसमें कौन से प्रसंग का उलेख है मिया नसीरूदीन जो थे वो पत्रकारों को निठलना मानते थे और पत्रकारों को निठलना मानने के साथ साथ वो यह मानते थे कि जो अख़वार पढ़ते हैं वो भी फाल्तू व्यक्ति होते हैं यानि उन्हें कोई काम नहीं होता निठलना यानि जिनें कोई काम नहीं होता इसलिए उन्होंने लेखिका की बात को बीच में ही काट दिया और कहा कि बबन मियां भट्टी सुलगालों काम से निप्टें यानि अब वो रुखाई स्पष्ट दिखा रहे हैं वो नहीं जाते हैं कि लेखिका वहाँ ठहरें क्योंकि वहाँ पत्रकार लोगों को निठला मानते हैं यानि मुफ्तकोर निठला मानते हैं जिने कोई काम नहीं होता लेखिका ने नसुरुदिन के चेहरे पर यह जो भाव आये थे उन्हें भाप लिया था और अब उसे पता था कि उसके और किसी सवाल का जवाब मिया जी नहीं देंगे प्रश्न आ जाता है पाठ में मिया नसीरुदिन का शब्द चित्र लेखिका ने कैसे खींचा है लेखिका ने उनका शब्द चित्र इस प्रकार से बनाया है हमने जो अंदर जहांका तो पाया मिया चार पाइप पर बैठे बीड़ी का मजा ले रहे हैं मौसमों की मार से पका चेहरा आँखों में काईया भूलापन और पेशानी पर मंझे हुए कारिकर के तेवर प्रेशन है मिया नसीरोदिन तीसरी पीधी के हैं जिसने अपने खांदानी व्यवसाई को अपनाया परतमान में प्राहे लोग अपने पारमपरिक व्यवसाई को नहीं अपना रहे हैं ऐसा क्यों है आज कल बहुत सारे लोग पारंपरिक वैवसाई को नहीं अपनाते हैं जिनके घरों में अच्छे बिजनेस हैं वही केवली है वैवसाई अपनाते हैं अपने जो पुराने पीधी के वैवसाई हैं और जिनके वैवसाई छोटे हैं लाब कम हैं वह अन्य वैवसाई के और जान हो गए हैं इसलिए लोग अपने पैत्रिक धंदे को छोड़ करके अन्य बिजनिस अपनाना चाहते हैं प्रश्न आ जाता है मिया नसीरुदीन सची तालीम किसे मानते हैं मिया नसीरुदीन चाहिए सची तालीम वियावारिक अनुभव को मानते हैं यानि प्रैक्टिकल नोलेज होना जिरूरी है उनके अनुसार जब तक कोई आदमी काम करता नहीं है यानी केवल सीखने से काम नहीं आता काम करने से काम आता है बरतन माजना, भट्टी बनाना, भट्टी में आँच देना नहीं सीखता उनके अनुसार तो वह अच्छा नानबाई नहीं बन सकता केवल चार पाइपर बैट कर हुक्म चलाने से ही कोई अच्छा नानबाई नहीं बन जाता यह मिया नसीरूदीन का मानना है उनके शब्दों में तालीम को अपनाना महत्पून है, यानि काम को सीखना जुरूरी है कभी वह काम करना आता है प्रश्ण है, मिया नसीरूदीन कौन सी कला में माहिर थे? आ यह महारत उन्हें कैसे मिली थी? उतर है, उन्हें 56 प्रकार की रोटियां बनानी आती थी और यह कला उन्होंने अपने पिता से सीखी थी उनके पिता ने उनके गादा से सीखा था इस प्रकार से कई पीडियों से उनके खांदान में यह कला चलती-चली आ रही थी प्रेशन है हुनर सीखने के लिए किन बातों की जरूरत होती है मिया के अनुसार उधारण देजिए मिया कहते हैं कि हुनर मंत्र फूखने से नहीं आता यानि कि कोई ऐसा मंत्र नहीं है कि आप कोई काम करना सीख जाएं उसके लिए लगन मेहनत और अभ्यास करना पड़ता है अभ्यास यानि लगातार आप कोई काम करते रहेंगे तो आपको वह काम करना आ जाता है किसी बच्चे को सीधा ही तीसरी क्लास में पिठा दिया जाए तो वह बच्चा एकदम से ज्ञान नहीं सीख पाएगा इसलिए उसे छोटी सीडियों से होकर के गुजरना पड़ता है मिया का यह है उधारन इस पार्ट से हमें देखने को मिलता है प्रशन है मिया नसीरुदिन कौन थे और उन्होंने नानबाई का हुनर सीखने के क्रम में क्या क्या सीखा मिया परसिथ नानबाई थे और उनके पिताजी और दादाजी भी बाशाह के लिए रोटियां बनाया करते थे यानि वे खान दानी थे और अपने जो रोटी बनाने उन्होंने सीखा उसमें सबसे पहले भट्टी बनाना भट्टी होती है मिट्टी की एक बड़ी सी चुला जिसे कहते हैं वो होता है उसमें आच कैसे दी जाए क्योंकि आच उसमें लकडियों से दी जाती है बरतंद होना और छोटे से छोटा काम करना सीखा यहां तक कि खोमचा लगा करके रहडी लगा करके भी उन्होंने बना काम सीखा और रोटियों को परोसना भी सीखा तब जा करके वो कहीं खानदानी प्रसिद्ध नानवाई बन पाए इस प्रकार से कृष्णा सोप्री जी के द्वारा मिया नसीरु दिन का चरित्रचीत्रण किया गया है इसके इलावा आपको इस पार्ट की व्याख्या जानना चाहते हैं आप तो आपको मेरे और वीडियो में इसकी डिटेल में व्याख्या मिल जाएगी और इसके जो गध्यांस हैं उनके भी आपको उनने प्रशनोतर बता रखे हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें शेयर करना ना भूले सब्सक्राइब भी करें